सर्वेभ्यो नमः। मैं राजेश्वराचार्य संस्कृतम आज आध्यात्मिक विचार व्यक्त करने आया हूँ, आप सबके संग शेयर करने आया हूँ। मेरे अंदर यह विचार आ रहा था कि जो श्रीमद् भगवत गीता में लिखा गया है, त्यागात शांति अधिगच्छति, त्यागात शांतिम अधिगच्छति, त्याग से शांति की ओर व्यक्ति बढ़ता है, शांति को प्राप्त करता है। जीवन में शांति आ जाए, इसे बड़ी उपलब्धि कहीं नहीं जा सकती। जीवन का परमार्थ क्या है? आनंद प्राप्ति, शांति में रहना। पर त्याग का जब प्रसंग आता है तो किस तरह का त्याग? लोग घर छोड़ करके चले जाते हैं, क्या यह त्याग? तो मैं इसे त्याग नहीं मानता। इसे जिम्मेदारियों से डर करके भाग जाने वाला मैं उस व्यक्ति को मानता हूं। इसलिए घर छोड़कर जाने की कोई जरूरत नहीं है। आजकल एक कहावत सुन रहा हूं, बने रहो पगला काम करेगा अगला, बने रहो पगला काम करेगा अगला। तो यह जो आप चालाकी अपने भीतर रखते हैं कि अनभिज्ञ बने रहो और कोई दूसरा काम करेगा, तो आप परजीवी हैं, दूसरे के ऊपर जीते हैं। पराधीन सपने हूं सुख नाही। अपना जो कर्तव्य है उसे करना ही चाहिए, जो दायित्व है उसका निर्वहन करना ही चाहिए। अपने सही कर्मों से युक्त होके मन बुद्धि एक करके करना चाहिए। ध्यान भी रखना चाहिए कि जो भी हम कर्म कर रहे हैं उसमें हमारा कितना संयम है, सच्चाई कितनी है। तो त्यागात शांतिम अधिगच्छति में यहां पर त्यागात जो है वह काम विकार, क्रोध विकार, लोभ विकार, मद, मोह, मात्सर्य, ये सब जो विकार हैं, इन विकारों का त्याग करना ही असली त्याग है।
राग, द्वेष, ईर्ष्या, असूया, अभिनिवेश, ये सब जो है विकार है, दोष है, इसका त्याग कर देना चाहिए। ये असली त्याग है, लेकिन यह इतना जल्दी त्याग नहीं हो सकता। बहुत कठिन है डगरपन घट की, बहुत कठिन है, क्योंकि जो प्रवृत्ति कई वर्षों से चली आ रही हो, जिसकी मानसिकता वैसी ही बन चुकी हो, वह कैसे इनका त्याग करेगा? लोभ कैसे जाएगा? लोभ पापस्य कारणम, कैसे जाएगा? इतना जल्दी तो जाएगा नहीं। तो यह बराबर ध्यान रखने से कि यह पाप, लोभ करना पाप है, यह ध्यान रहे तो संभवतः उसमें कमी आवे, आने लग जावे। पहला है काम, जो सबसे बलवान है। गजेंद्र मोक्ष जो आप सब पढ़ते हैं स्तोत्र, उसने अपना वृतांत उसी श्रीमद् भागवत महापुराण में सब बताया है कि हे प्रभु, मैं इतना कामी, इतना उन्मत्त, कभी आपका ध्यान नहीं किया। अब जो मैं इतनी मुसीबत में फंसा हूं तो बराबर आप ही रक्षक है, आप ही बचाइए, आप ही का ध्यान बराबर है, हर पल है। त्राहिमाम त्राहिमाम करने लगा। हाथी को जंगल से जब भी पकड़ा जाता है तो नकली हथनी बना करके एक गड्ढे में रख दिया जाता है, पकड़ने वाले जानते हैं। और वह काम से उन्मत्त वह हाथी जंगल से दौड़ करके यह नहीं जानता कि यह मिट्टी की नकली हथनी है और मैं इसमें, इस जाल में फंस जाऊंगा। वह कूद पड़ता है और पकड़ लिया जाता है, कैदी हो जाता है। तो बहुत बलवान है। इसी तरह से देखिए, मैं तो व्यवहारिक बात कर रहा हूं, यहां पर कोई कोटेशन कोड नहीं कर रहा हूं। अब क्रोध है कि कामात क्रोधो अभिजायते, काम से क्रोध की उत्पत्ति होती है आपकी। ध्यायतो विषयान पुंसः संगस्ते सुपजायते, संगात संजायते कामः, कामात क्रोधो अभिजायते। काम पूर्ति न होने पर ही क्रोध की उत्पत्ति हो जाती है। और क्रोध क्या करता है? क्रोधात भवति सम्मोह, सम्मोहात स्मृति विभ्रमः, स्मृति भ्रंशात बुद्धिनाशो, बुद्धिनाशात प्रणश्यति। मनुष्य का संपूर्ण विनाश नाश हो जाता है। जो क्रोध करता है उसके पास बुद्धि नहीं रहती।
हाँ, किसी को समझाने के लिए, प्रशासन अनुशासन पूरा रखने के लिए, सही रखने के लिए किसी को ऐसे ही डांट दिया जाए, बोल दिया जाए तो उसे क्रोध नहीं कहते हैं, पर क्रोध तो बहुत विनाशक होता है। तो जब काम पर आप काम कर लेंगे तो क्रोध नहीं होगा, और जब क्रोध नहीं होगा तो कोई गलती करे तो आप यह नहीं सोचेंगे कि हमसे सॉरी बोलेगा, क्षमा मांगेगा, तभी मैं प्रसन्न होऊंगा। आप यह एहसास तक नहीं कर पाएंगे कि उसने गलती क्या की है, किस किस आधार पर क्यों वह जो है हमसे माफी मांग रहा है, क्योंकि हमारे अंदर क्रोध जब आया ही नहीं तो क्षमा किस विषय का नाम। तो क्षमा शब्द का जो संबंध है वह क्रोध से है, आपके गुस्से से है। जब दूसरा कोई गलती करता है और वह आपसे क्षमा न मांगे तो आपको शांति नहीं मिलेगी। तो क्षमा जब आप करेंगे तो आपको शांति मिलेगी, इसका मतलब आप बेचैन हो रहे हैं, क्रोध है आपके भीतर। तो ध्यान दीजिए। और लोभ पाप से कारणम, वो तो पाप का कारण है ही। तो इतना जल्दी ये सब जो है विकार हटेगा नहीं। नित्य पुराणों का अनुसरण करने से, अध्ययन करने से, उपनिषद वेदांत का अध्ययन करने से, अच्छे अच्छे सत्संगी जो गुरुजन हैं, जो अध्यात्म की बात करते हैं, उनके संग रहने से यह सब बातें समझ में आएंगी कि मद क्या होता है, मोह क्या होता है। मोला, मोह सभी व्याधि का मूल है। मोह सकल व्याधिन कर मूला, जितने याधि व्याधि ये सब जो है मोह के कारण आते हैं। बड़े बड़े संतों ने मोह पर बड़ी बड़ी बातें बताई हैं, लेकिन व्यक्ति जीवन में कम से कम चिंतन करे कि हम इन सब चीजों को जाने, कैसे ये दूर हों, तो समझिए कि वह असली भक्ति कर रहा है, कुछ सीखना चाहता है, ज्ञान पाना चाहता है और वह श्रेय मार्गी होना चाहता है। देखिए, मार्ग भी जो है प्रेय मार्ग और श्रेय मार्ग दो बताए गए हैं। जब संसार का आप भोग ऐश्वर्य करते हैं, बड़े उच्चासन पर बैठ करके आप जो है पूजित होते हैं, तो ये सब जो है प्रेय मार्ग के अंतर्गत आता है। लेकिन जब आप विरक्त होते हैं, आपके अंदर कोई कामना नहीं रह जाती है, जाही विधि राखे राम ताही विधि रहिए, जब ऐसा भाव आपके भीतर आ जाता है तब आप श्रेय मार्गी हैं, आप सन्मार्गी हैं।
सत्य का आचरण होने लगेगा, धर्म का आचरण होने लगेगा और तमाम जो लफड़े हैं जीवन के, ये सगे संबंधियों से जो दुख आते हैं, इन लफड़ों से छुटकारा मिलेगा। स्वयं कर्म करोत्यात्मा, स्वयं तत्फलमश्नुते, स्वयं भ्रमति संसारे, तस्माद स्वयं विमुच्यते। इस संसार में मनुष्य स्वयं अपने ही कर्मों का लेखा जोखा जो प्रारब्ध फल है वो भोगते रहता है। और मैं तो एक और बात कहूंगा कि जिन लोगों को बहुत कष्ट आता है वे कभी घबराएं नहीं उन कष्टों से, उन दुखों से, क्योंकि अनेक जन्मों के जो बुरे कर्म रहते हैं वे प्रकट होते हैं और जो भोग लेता है वो भोग भुक्त हो जाते हैं, फिर दोबारा नहीं आते। जो कष्ट आपने भोग लिया वो दोबारा नहीं आएगा, आगे जीवन आपका सुखमय होगा। यह विचार करिए, क्योंकि कालक्रमेण जगतः परिवर्तमाना चक्रार पंक्ति एव गच्छति भाग्य पंक्ति ही। दुख और सुख जो है रथ के पहिए के समान ऊपर नीचे आते जाते रहते हैं, इसलिए दुखों में घबराना नहीं चाहिए। यह समझना चाहिए कि इससे हमारा जो आ, बुरा पक्ष है वह नष्ट हो जा रहा है, नाश हो जा रहा है, तो उसमें भी आप धैर्यशील बने रहेंगे। इस प्रकार से अनेक विचार होते हैं। यदा कदा मैं अपने विचारों को लेकर के आपके सामने आऊंगा। नमो नमः।